मूक्स पाठ्यक्रम में हम आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। Prachin Nyay का आधार इस विषय को लेकर प्रवर्तित इस पाठ्यांश में हम प्रमेय के अंतर्गत प्रथम प्रमेय के ऊपर चर्चा कर रहे हैं। प्रथम प्रमेय आत्मा है। आत्मा की परीक्षा हो रही है। इसके पूर्व में आत्म परीक्षा विषय को लेकर के कुछ समाधान दिए गए। शरीर से अतिरिक्त आत्मा है, इसका निरूपण किया गया। यह आत्मा इंद्रिय नहीं है, अपितु इंद्रिय से भिन्न है, इसका निरूपण किया गया। पुनश्च पुनश्च इस पाठ्यांश में अन्य जो निरूपणीय हैं विषय आत्मा के विषय में, वह कोई मन को ही आत्मा मानने वाला है पक्ष, इसका चिंतन करेंगे। पुनः आत्मा नित्य है अथवा अनित्य, इसकी चर्चा होगी। शरीर आत्मा नहीं है, क्योंकि शरीर यदि नष्ट हो जाए तो वहाँ व्यभिचार दोष होता है, इसलिए शरीर को आत्मा नहीं माना गया। मृतेषु व्यभिचारतः। इंद्रिय को भी आत्मा नहीं माना गया, क्योंकि इंद्रिय के नष्ट हो जाने पर उसका स्मरण अनुपपन्न हो जाता है। एतावता इंद्रिय को भी आत्मा नहीं माना गया। मन चूँकि नित्य है, इसलिए मन को ही आत्मा मान लिया जाए, यह भी एक पक्ष आया है। इसकी चर्चा हम इस सत्र में कर रहे हैं। और आत्मा नित्य है अथवा अनित्य, इसके विषय में भी हम इसी सत्र में चर्चा करेंगे। सर्वप्रथम आत्मा और मन ये दोनों अलग-अलग है या एक ही है, इसकी चर्चा हम कर रहे हैं। सूत्रकार महर्षि गौतम आत्मा और मन इन दोनों में भेद प्रतिपादन करते हैं।
कहते हैं, नात्म प्रतिपत्ति हेतु नाम मनसी संभवात। आत्मा में जो ज्ञान होता है और उन ज्ञान के जो कारण हैं, वो मन में संभव नहीं है। नात्म प्रतिपत्ति हेतु नाम मनसी संभवात। दूसरी बात, ज्ञातो ज्ञान साधनोपपत्ते संज्ञा भेद मात्रम। इन सूत्रद्वय के बल पर हम आत्मा और मन में परस्पर भेद है, ये दोनों अलग अलग चीज़ हैं, इसकी चर्चा होगी। पूर्व में दर्शन स्पर्शनाभ्याम एकार्थक ग्रहणात् इन सूत्र के द्वारा आत्मा को बोध कराने वाले जो हेतु हैं, वह बतलाया गया है। दर्शन और स्पर्शन इन दोनों इंद्रियों के द्वारा एक ही अर्थ का ग्रहण होता है। वह एक अर्थ जो है, उस एक अर्थ का ग्राहक आत्मा है। ऐसा पूर्व पक्ष में कहा गया है, ऐसा अर्थ का ग्राहक मन ही है, इसलिए मन को ही आत्मा मान लिया जाए, ऐसा पूर्व पक्ष का आशय है। इसी पूर्व पक्ष के खंडन करने के लिए यह सूत्र का अवतरण होता है, ज्ञातो ज्ञान साधनोपपत्ते संज्ञा भेद मात्रम। जैसे चक्षु से देखता है, श्रोत्र से सुनता है, त्वगिंद्रिय से स्पर्श करता है, ये तमाम ज्ञान होते हैं। इन तमाम ज्ञान का जो करता है, जो ज्ञान करने वाला है, दर्शन करने वाला, श्रवण करने वाला, इन दर्शन और श्रवण का जो करण है, वह चक्षु है, श्रोत्र है, ये सब तो हम सब जानते हैं। अहम मनसा सुखम मन्ये, इस ज्ञान में मनन करने वाला और मनन करण का जो विषय है, मनन करण किसके द्वारा होता है, वह तो मन के द्वारा ही होता है। यदि मनन करने वाला का नाम आत्मा है और मनन करने वाला मन है, ऐसा नाम हम कहते हैं। तो संज्ञा में ही भेद है। एक का नाम मन है, दूसरे का नाम आत्मा है। तो संज्ञा में ही भेद हो सकता है, संज्ञा भेद मात्रम। इसी को सिद्धांत पक्ष में नियमश्च निरनुमानः इस सूत्र के द्वारा हम स्पष्ट करते हैं। यदि रूपादि ज्ञान के करण चक्षुरादि इंद्रियाँ को हम मानते हैं तो मननादि ज्ञान का करण अंतर इंद्रिय होना चाहिए, सर्व विषयक होना चाहिए, वह मन संभव नहीं है। यहाँ एक कपोल कल्पित जो हेतु है, ऐसे हेतु को हम स्वीकार नहीं कर सकते हैं। पूर्वाभ्यस्त स्मृत्यनुबंधात् जातस्य हर्ष भय शोक संप्रतिपत्ते। जो प्राणी उत्पन्न होता है, पूर्व जन्म में जो कार्य वह किया है, अपर जन्म में उसका स्मरण भी होता है। इसलिए इस जन्म में वर्तमान आत्मा जो है वह पूर्व जन्म में भी था, ऐसा हम सिद्ध करते हैं। क्योंकि जो जात मात्र है, जो जन्म लेने वाला है, वह कभी हंसता है, कभी रोता है, कभी वह सुख का अनुभव करता है, कभी वह दुख का अनुभव करता है। वह सुख दुख का जो अनुभव रूप आ, होता है, उस अनुभव का कारण कौन है? वह कारणभूत जो स्मृति है, उस स्मृति के बिना वह संभव नहीं है। वह वह स्मृति बिना संस्कार के संभव नहीं है और वह संस्कार बिना पूर्व अनुभव के संभव नहीं है। इसलिए पूर्व जन्म के बिना यह सब संभव नहीं है। पूर्व जन्म किसका होता है? न तो शरीर का होता है, न इंद्रिय का होता है और न ही मन का होता है। यह पूर्व जन्म आत्मा का ही होता है। इसलिए हम आत्मा को नित्य, अविनाशी, संस्कारवान मानते हैं। आत्मा नित्य है, इसकी सिद्धि अभी आप देखे हैं। यहाँ पर पूर्व पक्ष यह स्थापित करता है कि पद्मादिषु प्रबोध सम्मीलन विकारवत तद विकार। जैसे कमल पुष्प है, कमल पुष्प का विकास, उसका संकोच होना, ये दोनों ही विकार बिना कारण के होता है। तद्वत आत्मा में होने वाला जो हर्ष है, शोक है, ये सारे विकार भी निमित्त के बिना ही हो, कारण के बिना ही हो, इसलिए इस आत्मा का पूर्व जन्म नहीं माना जाए। इसका पुनः समाधान देते हैं। नौ, उष्ण शीत वर्षा काल निमित्तत्वात् पंचात्मक विकाराणाम। उष्ण, शीत और वर्षा काल, ये जैसे हम तमाम ऋतुओं को देखते हैं, ऐसे ही यह जो शरीर है, यह शरीर पंचात्मक है, अर्थात पृथ्वी, जल, तेज, वायु और आकाश, इन पांच तत्वों का एक विकार है यह शरीर। दूसरी बात, ये विकार होने के कारण शरीर को हम आत्मा नहीं कह सकते हैं। पद्मादीनाम प्रबोध सम्मिलन विकार निमित्तरः ता न सन्ति, इनके विकार में ये सब निमित्त नहीं है। क्यों? पंचभ्यो भूतेभ्यो निष्पन्नः आत्मस्वरूपम येषां तथा भूतानां पद्मादीनां प्रबोध निमित्तम। कहने का आशय ये है कि सूर्य की जो किरण है, वह सूर्य किरण इसके विकास में निमित्त है, और जो शीत का संपर्क होता है, शीत के संपर्क होने से यह संकुचित होता है। तो पद्म का जो संकोच और विकास ये देखा जाता है, यह भी बिना निमित्त के नहीं होता। इसी तरह मनुष्य में जो हर्ष और शोक यह देखने में आता है, यह भी निर्निमित्तक नहीं है, इसका भी निमित्त है, वह है पूर्व जन्म का संस्कार। इसलिए आत्मा को हम नित्य मानते हैं।
अन्य भी इसके साधक सूत्र हैं। प्रत्याहाराभ्यास कृतात् स्तन्याभिलाषात। पूर्व जन्म में भी यही आत्मा है, क्यों कि मृत्यु के अनंतर, शरीर त्याग के अनंतर नवीन शरीर का ग्रहण करता है और नवीन शरीर के ग्रहण के अनंतर उसे दुग्धपान की अभिलाषा होती है, दुग्धपान में प्रवृत्ति होती है। इन प्रवृत्तियों के आधार पर हम यह सिद्ध करते हैं कि पूर्व जन्म था और इस जन्म में भी यह तद्वत आचरण हो रहा है। यहाँ पूर्व पक्ष का एक और आक्षेप है, जैसे अयसः अयस्कांताभिगमनात् तदुपसर्पणम, लोहे में जो चुंबक है, चुंबक के संपर्क में आने पर जैसे लोहे में स्वभावतः उपसर्पण क्रिया देखी जाती है, तद्वत यह संस्कार भी उपसर्पण होता है, इस संस्कार की संक्रांति होती है। ऐसे ही बालक भी स्तन्यपान में प्रवृत्ति जो देखी जाती है, यह उपसर्पण माना जाए। इसलिए पूर्व जन्म का अनुमान यह गलत है। इसलिए यहाँ पर सिद्धांति समाधान देते हैं, अन्यत्र प्रवृत्त्यभावात्। अन्यत्र ऐसी प्रवृत्ति होती नहीं है, इसलिए यह आत्मा नित्य है। जो पूर्व जन्म में आत्मा था वही इस जन्म में भी आत्मा है। इन आ, कुछ एक हेतु दिखा करके हम यहीं पर विश्राम करते हैं। संवाद में सम्मिलित होने के लिए हम आप सब का बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं और धन्यवाद देते हैं। धन्यवाद।